Hindi cinema जगत में आपको कई ऐसी लव स्टोरीज सुनने को मिल जाएंगी, जिनमें कभी रिश्ते टूटते हैं तो कभी जुड़ते हैं। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे वाक्य के बारे में बताने वाले हैं, जिसमें sanjay dutt ने अपने प्यार को खोता देख rajesh khanna पर हाथ तक उठा देने की कोशिश की थी। लेकिन rajesh khanna की सादगी वाले अंदाज को देखकर sanjay dutt ने हाथ तो क्या उनकी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा और वो चुपचाप वापस लौट आए। और इस व्यवहार को देखकर sanjay dutt को ऐसा लगा कि शायद उन्होंने अपना प्यार खो दिया है। तो चलिए जानते हैं कि आज की हमारी इस वीडियो में कि आखिर क्या था पूरा वाकया, आखिर क्यों sanjay dutt rajesh khanna पर हाथ उठाने पहुंच गए थे। दरअसल बात तब की है जब rajesh khanna और टीना मुनीम की नजदीकियों की खबरें हर तरफ छाई हुई थीं। यहाँ तक कि इनकी ये प्रेम कहानी मैगजीन्स के कवर पेज तक पहुंच चुकी थी, जहां एक तरफ rajesh khanna और टीना मुनीम के लव अफेयर की खबरें सुर्खियों में थी, तो वहीं दूसरी तरफ रॉकी फिल्म से फेमस हुई अभिनेत्री टीना मुनीम और sanjay dutt एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में थे। और ये बात हर किसी की जुबान पर आम हो चुकी थी कि लोग ये समझ ही नहीं पा रहे थे कि असल में टीना मुनीम किसे डेट कर रही हैं। लेकिन जब ये बात संजू बाबा को पता लगी तो उन्हें बहुत बुरा लगा। उनका कहना था कि अगर टीना मुनीम उनसे प्यार करती हैं तो उनका नाम किसी और के साथ क्यों जोड़ा जा रहा है। ऐसे में sanjay dutt काफी परेशान रहने लगे, क्योंकि हर किसी की जुबान पर सिर्फ rajesh khanna और टीना मुनीम के लव अफेयर के चर्चे ही सुनने को मिलते थे। और इन बातों से परेशान होकर sanjay dutt ने नशा करना शुरू कर दिया और उन्होंने एक दिन इतना ज्यादा नशा कर लिया कि वो उस सेट पर जा पहुंचे जहां rajesh khanna फिल्म की शूटिंग कर रहे थे। जहां वो स्टूडियो पहुंचते ही rajesh khanna के साथ खूब गाली गलौज करने लगे, जहां वो नशे की हालत में rajesh khanna को चैलेंज करने लगे कि अगर हिम्मत है तो स्टूडियो से बाहर आओ, मैं तुम्हें प्यार करना सिखाता हूँ। हालांकि इस बात से sanjay dutt श्योर नहीं थे कि टीना मुनीम भी उन्हें चाहती हैं या नहीं, या फिर वो rajesh khanna की तरफ अट्रैक्टेड हैं भी या नहीं। जहां rajesh khanna ने sanjay dutt की आवाज़ सुनकर बाकायदा बाहर आकर कुर्सी लगाकर उनके सामने बैठ गए और sanjay dutt बहुत ज्यादा नशे की हालत में थे और वो rajesh khanna को बुरा भला कहते रहे। लेकिन बावजूद इसके rajesh khanna ने sanjay dutt को कुछ भी नहीं कहा। अगर वो चाहते तो वो sanjay dutt पर हाथ भी उठा सकते थे। कहा तो ये भी जाता है कि rajesh khanna को उस समय sanjay dutt मारने पहुंचे थे, लेकिन rajesh khanna के सादगी भरे स्वभाव को देखकर वो शांत हो गए, क्योंकि rajesh khanna स्टूडियो से बाहर आकर चुपचाप उनकी बातें सुन रहे थे और उनके इस व्यवहार को देखकर sanjay dutt को ये एहसास हुआ कि उन्होंने गलत किया है। जिसके बाद जब सुनील दत्त को ये बात पता चली तो उन्होंने sanjay dutt को rajesh khanna से माफी मांगने को भी कहा। तो दोस्तों, आप क्या कहना चाहेंगे sanjay dutt की इस हरकत के बारे में? क्या उनका ऐसा करना सही था? आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही चटपटी खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।